नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Bihar breaking news में। Bihar के प्रमुख 15 सबसे बड़ी खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक अवश्य करें। खबरों को विस्तार से जानने से पहले चलिए जान लेते हैं कुछ हेडलाइंस। बांका मदरसा विस्फोट का कनेक्शन वर्धमान सीरियल ब्लास्ट से। विस्फोट में जिस एक्सप्लोजिव का इस्तेमाल हुआ वह दोनों सेम। अब एनआईए रख रही है पूरे मामले पर नजर। यूपी में चुनाव है इसलिए दलितों से प्यार है। Bihar में 2019 में दलितों महिलाओं के साथ रेप के चौंतीस मामले हुए दर्ज, ध्यान रखिएगा। तब भी चुप, अब अपनी ही सरकार को कोस रही है भाजपा। छियालीस दिनों में तीसरी बार सड़क पर उतरे सरकार। CM Nitish Kumar ने पटना में घूमकर हाल देखा, फिर लिखा लोगों लोग अभी भी मास्क नहीं पहन रहे, चूक से बढ़ेगा कोरोना संक्रमण। बांका मदरसा विस्फोट पर विवादित बोल से घिरी भाजपा। अब मांझी बोले दलित आगे बढ़े तो नक्सली, मुसलमान मदरसा में पढ़े तो आतंकी। भाई साहब ऐसी मानसिकता से बाहर निकलिए। कोरोना से मौत के गलत आंकड़ों पर घिरी नीतीश सरकार। तेजस्वी बोले सरकार जो आंकड़ा बता रही है उससे 20 गुना अधिक मौतें हो रहे हैं। घपले में फंसने पर एक दिन में 4000 मौतों की संख्या बढ़ा दी। बांका में दिन दहाड़े डबल मर्डर, पुरानी रंजिश में वारदात। एक पक्ष ने चाचा भतीजा को पहले दौड़ा दौड़ा कर पीटा, फिर चाकू से गला रेत कर मार डाला। चलिए ऐसे ही जान लेते हैं आज की शाम की पंद्रह सबसे बड़ी खबरें। टीकाकरण की नई व्यवस्था, आपकी कार तक आएगा वैक्सीनेटर और लगाएगा कोरोना का टीका। तीन यूनिवर्सल सेंटर किया जाएगा तैयार। जी आप सही सुन रहे हैं, अगर आप चलने में असमर्थ हैं तो भी आप टीका से वंचित नहीं रह पाएंगे। आप बस आपको किसी साधन से सेंटर तक पहुंचना होगा। गाड़ी में बैठे बैठे आपका रजिस्ट्रेशन और वैक्सीनेशन सब हो जाएगा। इसके लिए पटना के शहरी क्षेत्र के सभी अंचल में तीन तीन बूथ चिन्हित करने का आदेश दिया गया है। इन तीन यूनिवर्सल सेंटर को तैयार किया जाएगा जहां कार बूथ तक जाएंगी और बिना गाड़ी से उतरे ही वैक्सीनेशन कर दिया जाएगा। कोरोना से जंग में उम्मीद की किरण। पटना में 6 से 12 वर्ष के बच्चों पर हो रहा ट्रायल। बच्चे बोले वैक्सीनेशन से कोई परेशानी नहीं, अगस्त तक खत्म हो सकता है इंतजार। जी आप सही सुन रहे हैं, कोरोना की तीसरी लहर से बच्चों को खतरे की आशंका के बीच वैक्सीनेशन की बड़ी उम्मीद जागी है। 12 से 18 वर्ष के 27 बच्चों का ट्रायल पहले फेज का पूरा हो गया है। अब 6 से 12 वर्ष के बच्चों पर ट्रायल चल रहा है। दूसरे फेज के ट्रायल के लिए 100 बच्चों ने रजिस्ट्रेशन करा लिया है। ट्रायल की तेजी को देखते हुए उम्मीद जागी है कि बच्चों का टीका अगस्त तक आ सकता है।
munger में भीषण डकैती, बैंक अधिकारी के घर घुसे एक दर्जन डकैत, बुजुर्ग माता पिता को बंधक बनाकर कमरे में बंद किया, पाँच लाख के नगद व जेवर लूट ले गए। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। मुगे munger में बैंक कर्मी के घर में घुसकर डकैतों ने पाँच लाख रुपए लूट के वारदात को अंजाम दिया है। घटना धरहरा थाना क्षेत्र के महरना गांव की है, जहां बुधवार देर रात लाठी डंडे और हथियार से लैस आधा दर्जन से अधिक डकैतों ने बैंक पीओ के घर पर धावा बोल दिया। डकैतों ने बैंक अधिकारी के वृद्ध माता पिता को पिस्टल के बट मारकर जख्मी कर दिया। इसके बाद दोनों के हाथ पैर बांधकर एक कमरे में बंद कर दिया। इसके बाद डकैतों ने सोने चांदी के जेवरात समेत पाँच लाख रुपए की संपत्ति लूटकर फरार हो गए। अब पोस्ट कोविड से मौत पर भी मिलेंगे चार लाख रुपए। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। Bihar में चौरानवे सौ उनतीस लोगों की मौत, सैंतीस सौ सैंतीस लोगों के लिए रिलीज हुआ रिलीफ फंड। प्रधान सचिव बोले दस दिन के अंदर मिलेगी राशि। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। अगर कोरोना संक्रमित की इलाज के दौरान रिपोर्ट निगेटिव हो जाती है और इस बीच उसकी मौत हो जाती है तो भी उससे सीएम रिलीफ फंड से चार लाख रुपए दिए जाएंगे। इसकी घोषणा स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने की। कोरोना से अब तक राज्य में चौरानवे सौ उनतीस लोगों की मौत हुई है, जिसमें सैंतीस सौ सैंतीस लोगों के लिए फंड रिलीज कर दिया गया है। आपको बता दें कि अब तक पोस्ट कोविड के मामले में सहायता राशि नहीं मिल रही थी। Bihar में मौत के आंकड़ों का खेल, कोरोना से मरने वाले उनचालीस सौ इक्यावन लोगों का डाटा नहीं लाया गया सामने। पटना में 24 घंटे पहले बताया था बारह सौ उनतीस मौत, अब हो गए दो हज़ार तीन सौ तीन मौतें। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। Bihar में कोरोना से मौत के आंकड़े का खेल 24 घंटे में ही उजागर हो गया है। राजधानी से लेकर राज्य के अन्य जिलों में भी कोरोना से मरने वालों की आंकड़ा दबाकर रखा गया था। सबसे अधिक पर्दा पटना में हुई मौतों के आंकड़ों पर था, जो देखते ही देखते बेनकाब हो गया है। पटना में 8 जून को मौत का आंकड़ा बारह सौ उनतीस बताया गया था, लेकिन 24 घंटे में ही 9 जून को आंकड़ा 2303 हो गया। पटना ही नहीं बल्कि Bihar के सभी जिलों में मौतों के आंकड़ों में ऐसा ही खेल किया गया है। मौतों के आंकड़े सामने आते ही यह खुलासा हो गया कि उनचालीस सौ इक्यावन लोगों की मौत रिकॉर्ड में ही नहीं था। Bihar के आंकड़ों ने देश को दिया धोखा। कोरोना से मौत के बहत्तर परसेंट आंकड़े छिपाकर राज्य की रैंकिंग में लूटी वाहवाही। एमपी से नीचे सोलहवें नंबर पर रहा Bihar, जबकि बारहवें पर था। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। कोरोना की दूसरी लहर जब पिकअप पर थी तो झूठे आंकड़ों के सहारे Bihar ने देश के राज्यों की रैंकिंग में खूब वाहवाही लूटी है। Bihar मौत के मामले में झूठे आंकड़ों के सहारे सोलहवें नंबर पर बना रहा, जबकि वे बारहवें स्थान पर था। राज्य में मौत की 0.76 परसेंट बताई गई थी। बुधवार को सरकार की तरफ से जारी संशोधित आंकड़ों के हिसाब से मौत की दर 1.07 हो गई है।
लालू के बर्थडे पर सियासी तकरार, आरजेडी सामाजिक न्याय सद्भावना दिवस के रूप में मनाएंगी जन्मदिन। जेडीयू का अंदाज, पिछड़ों की हड़पी जमीन लौटाएं तब होगा असली न्याय। जी हां, आप सही सुन रहे हैं। पटना में आज 11 जून को राष्ट्रीय जनता दल प्रमुख लालू प्रसाद यादव का जन्मदिन मनाया जाएगा। इसकी तैयारी जोर शोर से चल रही है। आरजेडी कार्यकर्ता जन्मदिन को सामाजिक न्याय सद्भावना दिवस के रूप में मना रहे हैं। जग जग सामाजिक न्याय सद्भावना दिवस के पोस्टर लगाए गए हैं। Bihar में मौसम को लेकर अलर्ट, nawada में सुबह से तेज हवा के साथ बारिश। nalanda, गया, muzaffarpur, चंपारण सहित बारह जिलों में 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकती हैं हवाएं। जी आप सही सुन रहे हैं। मौसम विभाग का राज्य के सभी जिलों को लेकर अलर्ट है, लेकिन गुरुवार को बारह जिलों में विशेष अलर्ट जारी किया गया है। इन जिलों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने के साथ बारिश और वज्रपात का अलर्ट जारी किया गया है। nawada और आसपास के इलाकों में गुरुवार सुबह से ही तेज हवा के साथ बारिश हुई है। इससे तेज इससे खेतों में लगी सब्जियों को काफ़ी नुकसान पहुंचा है। बांका में दिन दहाड़े डबल मर्डर, पुरानी रंजिश में वारदात। एक पक्ष ने चाचा भतीजे को पहले दौड़ा दौड़ा कर पीटा, फिर चाकू से गला रेत कर मार डाला। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। बांका में पुरानी रंजिश में दिन दहाड़े चाचा भतीजा की धारदार हथियार से निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई, जबकि एक महिला की हालत गंभीर बनी हुई है। घटना कटोरिया थाना क्षेत्र अंतर्गत खाड़ीपर गांव के निकट डांडीपर टोला में हुई। गुरुवार सुबह करीब 10 बजे चाचा भतीजा बाइक से बकरा खरीदने हारीपर टोला जा रहे थे, तभी ये घटना का अंजाम हुआ। कोरोना से मौत के गलत आंकड़ों पर घिरी नीतीश सरकार, तेजस्वी बोले सरकार जो आंकड़ा बता रही है उससे 20 गुना अधिक मौतें हो रहे हैं। घपले में फंसने पर एक दिन में 4000 मौतों की संख्या बढ़ा दी। जी हां, आप सही सुन रहे हैं। Bihar में कोरोना से मौत के आंकड़े छिपाकर राज्यों की रैंकिंग में वाहवाही लूटने पर सरकार घिर गई है। विपक्षी पार्टियां पहले से ही मौत के आंकड़े छिपाने के आरोप पर सरकार पर लगा रही थी, लेकिन अब इन आरोपों को ताकत मिल रही है। आरजेडी ने इसकी न्यायिक जांच की मांग की है। बांका मदरसा विस्फोट पर विवादित बोल से घिरी भाजपा, अब मांझी बोले दलित आगे बढ़े तो नक्सली, मुसलमान मदरसा में पढ़े तो आतंकी है क्या? भाई साहब ऐसी मानसिकता से बाहर निकलिए। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। बांका के एक मदरसे में हुई ब्लास्ट की घटना पर Bihar में शुरू हुई सियासत थमने का नाम नहीं ले रही है। भाजपा जदयू के बाद अब इसमें हम पार्टी के नेता जीतन राम मांझी भी कूद पड़े हैं। जीतन राम मांझी ने भाजपा विधायक के उस बयान पर कड़ी आपत्ति दर्ज की है जिसमें उन्होंने मदरसे को बंद करने की मांग की थी।
छियालीस दिनों में तीसरी बार सड़क पर उतरे सरकार। CM Nitish Kumar ने पटना में घूमकर हाल देखा, फिर लिखा, लोगों, लोग अभी भी मास्क नहीं पहन रहे हैं, चूक से बढ़ेगा कोरोना संक्रमण। कहना इनका सही है, आप लोग भी थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आज एक बार फिर पटना के सड़कों पर निकले हैं। बीते छियालीस दिन में यह तीसरी बार है जब नीतीश कुमार ने सड़क पर निकलकर लॉकडाउन के बाद हुए अनलॉक की हालात का जायजा लिया है। नीतीश कुमार सीएम हाउस से निकलकर बेली रोड, राजा बाजार और दानापुर के इलाकों में गए। निरीक्षण के बाद उन्होंने सोशल मीडिया के माध्यम से Bihar की जनता को मैसेज भी दिया। यूपी में चुनाव है इसलिए दलितों से प्यार है। Bihar में 2019 में दलित महिलाओं के साथ रेप के चौंतीस सौ छियासी मामले हुए दर्ज। अब तब थी चुप, अब अपनी ही सरकार को कोस रही है भाजपा। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। Bihar में चुनाव हुए सात महीने हो चुके हैं, भाजपा सरकार में है, लेकिन इन दिनों वह अपनी ही सरकार को दलितों के मुद्दे पर हर रोज कोस रही है। आखिर मामला क्या है? क्यों भाजपा को अचानक दलितों की चिंता सताने लगी है? भाजपा को समझने वाले जानकर ये मानते हैं कि ये चिंताएं पार्टी की नई रणनीति का हिस्सा है। यह वो रणनीति है जिसके जरिए भाजपा उत्तर प्रदेश को Bihar के रास्ते साधने की कोशिश में लगी है। बांका मदरसा विस्फोट का कनेक्शन वर्धमान सीरियल ब्लास्ट से। विस्फोट में जिस एक्सप्लोजिव का इस्तेमाल हुआ वह दोनों सेम, अब एनआईए रख रही है पूरे मामले पर नज़र। जी हां, आप सही सुन रहे हैं। बांका जिले के नवटोलिया स्थित मदरसे में हुई हाई डेंसिटी ब्लास्ट की जांच सवालों के घेरे में है। अब तक इस कांड की जांच में जुटी पुलिस और Bihar एटीएस की टीम स्पष्ट नहीं कर पाई है कि यह सब हुआ कैसे। जिस जगह पर बच्चों की शिक्षा दी जाती है, जहां उन्हें पढ़ाया जाता है, वहां पर विस्फोट विस्फोटक सामान आया कैसे? हाई डेंसिटी की यह विस्फोट हुई कैसे, जबकि इस घटना को हुए आज तीन दिन हो गए हैं।